हिमाचल परदेश अपने पूर्ण राज्यत्व के 50 वर्ष पूरे कर चुका है। हिमाचल के 50 वर्ष पूरे होने पर 2021 के साल को स्वरण जयन्ती समारुह के रूप में मनाया जा रहा है। हिमाचल की 50 साल की यात्रा को यादगार बनाने के लिए सरकार ने कई तरह के कारेकरम आयोजित करने का निर्ने लिया था लेकिन कोरोना के चलते सारे आयोजन धरे के धरे रह गए इसी कड़ी में अब आगामी सत्रह सितंबर को हिमाचल प्रदेश विधान सभा का एक दिन का विशे सत्र बुलाया गया है खास बात ये है कि इस सत्र में महमहिम राश्ट्रपती रामनात कोविंद बतौर मुख्याती थी शिर्कत करने जा रहे हैं हिमाचल प्रदेश विधान सभा ध्यक्ष विपिन परमार ने बताया कि 17 सितंबर को हिमाचल विधान सभा में राश्ट्रपती का एक घंटे का विशेश अभी भाशन होगा इसको लेकर हिमाचल प्रदेश विधान सभा ने सभी तैयारियां शुरू कर दी है राश्ट्रपती रामनात कोविंद का हिमाचल में पांच दिन के प्रवास का कारेकरम है इस दौरान रामनात कोविंद शिमला स्थित राश्ट्रपती निवास में रुकेंगे इस बीच 17 सितंबर को राश्टपती रामनात कोविंद हिमाचल विधान सभा आएंगे और विशेश अभीभाशन भी देंगे इस सतर में वर्तमान सदस्यों सहित पूरव विधायकों को भी बुलाया जाएगा माचल आ रहे हैं जबकी 20 को उनके वापिस जाने का कारेक्रम है हिमाचल परदेश के पूर्ण राज्य के 50 वर्ष पूर्ण होने जा रहे हैं और पूर्ण राज्य के स्वर्ण जिन्ती वर्ष के इस मोके पर विधान सभा का विशेश सत्र का आयोजन 17 सेप्टमबर को किया जा रहा है जिसकी अधिसूचना जारी हो चुकी है अधर्निय राश्ट्र पती जी शिरी रामनात कोविन जी इस कारेक्रम में विशेश रूप से हिमाचल परदेश में आ रहे हैं और इस माननिय विधान सभा में वो अपने अभिवाशन के रूप में विधाईकों को और पूर विधाईकों को यहां पर उद्वोधन के रूप में मार्ग दर्शन करेंगे ये मैं बताना चाहता हूँ मैं तो यही कहना चाहता हूँ कि महामहीम राश्टर पती जी हिमाचल परदेश के प्रवास पर आ रहे हैं और इस स्वर्ण जेनती पूर्ड राज्य के मोके पर हिमाचल परदेश सरकार ने कुछ एक अन्य कारेक्रम भी निर्धारित किये होंगे परंतु स्तारा तारीक पूर्वहान ग्यारा बजे से बारा बजे के बीच में ये सोभाग्या हमें प्राप्त हुआ है कि अधर्निय राश्टर पती महोदे यहां पर आ करके हमें अशिर बादेंगे